कॉंग्रेस नेता सचिन पाइलेट ने राजस्थान के टॉंक में कहा कि देश में लोकतंतर बहुत मजबूत है, मतदात बहुत जागरूख हो गया है, ये बहुत खुशी की बात है कि भारत में जब लोकतंतर स्थापित हुआ था तब से अब तक के इस सफर में बहुत कुछ और सीखा कल राजस्थान में मतदान होंगे, ये चुनाव बहुत महतपून है, यहां तमाम मुद्दों को उठाने की कोशिश की गए, कॉंग्रेस की जो रीती नीती रही उसे लोग पसंद कर रहे हैं देश में लोकतंतर बहुत मैचोर हो गया है, और मदाता बहुत जागरुक हो गए है, और बहुत खुशी की बात है कि भारत में जब लोकतंतर स्थापित हुआ था, सतर साल पहले, अब तक कर सफर जो रहा, बहुत कुछ इसमें देखा सीका, लेकिन जो हमारी आवाम है, जो इतनी समझदार हो गई है कि अब सब का भरोसा उनकी विवेक के ओपर है, और कल राजिस्थाने वोट पड़ेगा, ये चुना बहुत महत्पून है और बहुत इंट्रेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पर तमाम तेने के मुद्दों को उठाने के कोशिच की गई, लेकिन कॉं उनका मामला है, जमा नहीं, उनके नेताओं का जो बिश्वसनीता लोगों के प्रतिय है, वो बहुत कायम नहीं रख पाएं, इसलिए अड्वांटेश हमकों मिलेगा, मैं तो उपील करता हूँ सबी लोगों से, कि अपने मत का उप्योग करें, और प्रतियक व्यक्ति को जा मतदाता बहुत जागरूक हो गया, यह बहुत खुशी की बात है, राजस्थान चुनाओ को लेकर लोग सबास पीकर ओम बिरला ने कहा की, 25 नुवंबर को हम लोगतंतर का सबसे बड़ा उत्सब मना रहें, लोगतंतर के उत्सब में हम अधिकतम मतदान कर लोगतंतर की शक् मेरे परिवार जनो, 25 नुवंबर 2023, शनिवार को राजस्तान के अंदर हम लोगतंत का उस्सव मना रहें, यह बहुत बड़ा अउसर है, जब हम सम्भिलकर लोगतंतिक तरीके से सरकार को चुनेंगे, हमारा मतदान का अधिकार है, हम राजस्तान के सब लोग राजस्तान की उन्नती, प्रगती और दिशा निर्धारित करने के लिए अपने मतदिकार का प्रियोग करें, लोगतंत के उस्सों में हम अधिक्तम मतदान करकर, लोगतंत की शक्ति और सामर्थ को बढ़ाने का काम करें, दुनिया के अंदर भारस सबसे बड़ा लोगतंत है, और हमारे लोगतंत में मतदाताओं की निर्धायक मत से, देश और प्रदेशों की सरकारों को चुना जाता है, मेरा आग्र है, आपको मतदिकार का प्रयोग करना चीए, और निर्धारी समय सुबह साथ बज़े से छे बज़े तक, हम सब अपने मत का उप्योग करें, राजस्तान की प्रगत्ति के लिए, राजस्तान की उन्नति के लिए, राजस्तान की विकास के लिए,